प्रकार का रूपांतरित जीवक होता है जिसका निर्माण ब्लास्टोस्टाइल से अलैंगिक मुकुलन द्वारा होता है। यह एक छोटे छाते या घंटी के समान संरचना होती है। इसकी बाह्य उत्तल सतह बहिछत्र या एक्स अम्ब्रेला और अंदर की ओर अवतल सतह अवछत्र या सब अम्ब्रेला कहलाती है। आइए अब हम इसका डायग्राम देख लेते हैं। डायग्राम में मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ कि क्या क्या है इसमें। ये जो इसके बाहर की सतह है, इसके ये बाहर की जो सतह है इसको हम बोलेंगे उत्तल सतह बहिछत्र या एक्स अम्ब्रेला, और नीचे की ये जो अंदर की सतह है इसको अवतल या सब अम्ब्रेला बोलेंगे। फिर इसकी एक रेडियल कैनाल पाई जाती है। रेडियल कैनाल के किनारे किनारे एक सर्कुलर नाल या कैनाल पाई जाती है। ये पूर्ण परिपक्व होने पर मेडुसा की अरीय के मध्य ये मेडुसा, ये जो गोनो गोनट्स दिख रहे हैं, ये मेडुसा के ये चार अरीय नाल पाई जाती हैं। इसमें ही गोनो गोनट्स का निर्माण होता है। फिर उसके बाद से इसमें मैनुब्रियम पाया जाता है। ये इसका मैनुब्रियम है। मैनुब्रियम जो होता है वो अवछत्र या उत्तल या सब अम्ब्रेला के नीचे एक छोटा खोखला व हैंडल के आकार का प्रवर्ध नीचे की ओर लटका होता है और जिसको मैनुब्रियम बोलते हैं। इसके दूर स्थित एक चहु चतुर्भुज मुख पाया जाता है जिसे चार मुख पालियों से घिरा होता है और इसमें इसके किनारे किनारे एक सेल्फ पाया जाता है। ये रिंग कैनाल इसको बोलेंगे ये। और फिर रिंग कैनाल के चारों तरफ असंख्य छोटे छोटे टेंटिकल्स निकले होते हैं। ये सारे इसके टेंटिकल्स होते हैं और टेंटिकल्स में संकुचनशील स्पर्शक जो होते हैं या टेंटिकल्स जो होते हैं अत्यंत संकुचनशील होते हैं और दंश कोशिकाओं से युक्त होते हैं। नवजात जो मेडुसा होता है उसमें सिक्सटीन टेंटिकल्स पाए जाते हैं और इसमें इन टेंटिकल्सों में इनके जो सेल्फ होते हैं इनको विलम बोलते हैं। ये जो सेल्फ है इसको विलम बोलते हैं। और ये संतुलन इनमें इन स्पर्शों के, के फूले होने के आधार पर और स्पर्श बल्ब या टेंटिकुलर बल्ब जिनमें संवेदी अंग या संतुलन पुट्टियाँ पाई जाती हैं, इनमें नीमोसिस्ट का निर्माण होता है जिससे ये अपने ऑफेंस या डिफेंस में इसका यूज़ करते हैं।
अवछत्र सतह पर जठरवाही तंत्र के चारों ओर अरीय नाल या रेडियल कैनाल और किनारे किनारे एक वृत्तीय नाल या सर्कुलर कैनाल होती है। एक पूर्ण परिपक्व मेडुसा की प्रत्येक अरीय नाल के मध्य में एक जनन ग्रंथि पाई जाती है। अवछत्र सतह के केंद्र में से एक छोटा खोखला व हैंडल के समान प्रवर्ध नीचे की ओर लटका होता है, जिसे हम मैनुब्रियम कहते हैं। इसके दूरस्थ सिरे पर एक चतुर्भुजी मुख या माउथ होता है, जिसके चारों ओर चार मुख पालियाँ पाई जाती हैं। छत्र का किनारा किनारा अंदर की ओर एक अति सक्रिय अवशेषी वलन या शेल्फ के आकार का बड़ा होता है, जिसे विलम कहते हैं। छत्र के तट से असंख्य छोटे छोटे टेंटिकल्स निकलते हैं, होते हैं। स्पर्शक जो होते हैं या टेंटिकल्स अत्यंत संकुचनशील और दंश कोशिकाओं से युक्त होते हैं। इनमें दंश कोशिकाएँ पाई जाती हैं जो ऑफेंस और डिफेंस के लिए सहायता करती हैं। एक नवजात मेडुसा में सिक्सटीन टेंटिकल्स पाए जाते हैं। इन स्पर्शकों के आधार पे फूले होते हैं और स्पर्शक बल या टेंटाकुलर बल्ब बनाते हैं, जिनमें संवेदी अंग संतुलन पुटियाँ होती हैं। इनमें नीमोसिस्ट का निर्माण होता है। आइए हम obelia का लाइफ साइकिल पढ़ लेते हैं। obelia के जीवन चक्र में अलैंगिक हाइड्रा कॉलोनी और लैंगिक मेडुसा दोनों प्रकार की पीढ़ियाँ पाई जाती हैं। जीवन चक्र को पूरा करने के लिए इन दोनों पीढ़ियों का नियमित कायांतरण होता है। फर्स्ट जनद या गोनड। obelia में जनद चार अरीय नालों पर उपस्थित होते हैं। वयस्क होने के पश्चात ये नर या मेल कॉलोनी में शुक्राणु व मादा निवय में अंडाणु का निर्माण करते हैं। नर व मादा युग्मक विकसित होने के पश्चात जनदों के एक्टोडर्मल यानी इनकी भीतरी दीवार को तोड़कर बाहर निकलते हैं और ये जल में स्वतंत्र घूमते हैं या गमन करते हैं। निषेचन, obelia में निषेचन विपरीत या क्रॉस टाइप या आंतरिक या बाह्य प्रकार का होता है। शुक्राणु जल की धाराओं में द्वारा मादा मेडुसा तक लाए जाते हैं। ये अंडाणुओं को निषेचित करते हैं, जिससे युग्मनज या जाइगोट का निर्माण होता है और मेल मेडुसा युग्मकों युग्मकों या अपने स्पर्म को मुक्त करने के तुरंत बाद ही मर जाता है। फिर डेवलपमेंट या परिवर्धन इनके अंदर कैसे होता है? obelia में परिवर्धन तीन प्रकार से होते हैं। फर्स्ट क्लीवेज या विदलन। युग्मनज या जाइगोट में पूर्ण भंजी होलोब्लास्टिक या पूर्ण विदलन होता है, जिसके फलस्वरूप कोशिकाओं का एक ठोस गेंद के समान मोरुला मोरुला स्टेज बनती है इसमें।
कभी कभी क्वेश्चन पूछता है कि मोरुला स्टेज किसमें बनती है, तो obelia ऑप्शन होता है तो obelia पर टिक करना होता है। इसके पश्चात ब्लास्टुला अवस्था बनती है। इसकी गुहा कोरक गुहा या ब्लास्टोसील कहलाती है। यह कोरक खंडों के एक स्तर द्वारा आस्तरित रहती है। गैस्ट्रुला भवन या गैस्ट्रुलेशन, डिलेमिनेशन, कोरक खंडों कोरक खंडों की आंतरिक सतह से नई कोशिकाएँ बनकर पृथक होती रहती हैं और कोरक गुहा में भर जाती हैं। फिर गैस्ट्रुला भवन के पश्चात भ्रूण एक ठोस गैस्ट्रुला या सॉलिड गैस्ट्रुला या घनकंद बन जाता है, जिससे सबसे बाह्य स्तर पर एक्टोडर्मल तथा आंतरिक स्तर पर एंडोडर्मल का निर्माण होता है। फिर इनसे प्लैनुला लार्वा निकलता है। गैस्ट्रुला के एक्टोडर्मल कोशिकाएँ पच्छाप धारण कर लेती हैं। जो इनके गैस्ट्रुला होता है उसके एक्टोडर्मल मतलब अंदर की जो कोशिकाएँ होती हैं वो पच्छाप धारण कर लेती हैं। इसकी ठोस एंडोडर्मल में विस्तरण क्रिया, एक्टोडर्मल मतलब बाहरी के आवरण में और एंडोडर्मल मतलब अंदर के आवरण में विस्तरण क्रिया द्वारा एक गुहिका विकसित होती है जिसे एंटॉर्न कहते हैं। इस प्रकार एक प्लेलु, प्लेनुला लार्वा का निर्माण होता है। प्लेनुला लार्वा स्तंभी बहिचर्मी संवेदी तंत्रिका ग्रंथि कोशिका पेशीय प्रवर्ध और दंश कोशिकाएँ पाई जाती हैं प्लेनुला लार्वा में। हाइड्रूला कुछ समय सक्रिय मुक्त प्लावी जीवन यापन करने के पश्चात प्लेनुला लार्वा अपने अगले सिरे द्वारा चट्टान पौधे अथवा समुद्र में किसी ठोस पदार्थ पर चिपक जाता है। अब इसमें कायांतरण या मेटामॉर्फिज्म होता है। इसका प्रारंभिक सिरा चिपकने के लिए आधारी बीम या बेसल डिस्क में दूरस्थ स्वतंत्र सिर पर मुख सहित एक हस्तक तथा स्पर्शकों का एक वृत्तक या सर्कलेट विकसित हो जाता है। अतः लार्वा एक सामान्य प्लॉपी या हाइड्रा के समान दिखाई देता है। इसे हाइड्रिला कहा जाता है। अलैंगिक मुकुलन की एक वितरण प्रक्रिया द्वारा हाइड्रिला धीरे धीरे अपने पितृ obelia कॉलोनी के समान नए शाखादार obelia कॉलोनी में बदल जाता है। अब आइए इसको हम इसके लाइफ साइकिल देख लेते हैं। लाइफ साइकिल में इसमें ये ब्लास्टुला है। ब्लास्टुला में इसमें निर्माण होता है एक फीमेल मेडूसा का, एक मेल मेडूसा का। गोनोथिका को ये रैप्चर करके बाहर निकलते हैं। फिर ये जो फीमेल मेडूसा होती है वो अपरिविक अप मतलब इनका पूर्ण परिपक्व या मैच्योर नहीं होते, ना ही मेल मेडूसा प्योर मैच्योर होता है। ये बाहर पानी में मैच्योर होने तक घूमते हैं। फिर मेल मेडूसा से स्पर्म और फीमेल मेडूसा ऐसे ही रहती है। फिर ये स्पर्म मेल मेडूसा पानी के द्वारा मेल मेडूसा के पास आते हैं और इसके एग को फर्टिलाइज करते हैं। फिर जाइगोट बनती है। जाइगोट में इसमें टू सेल्ड स्टेज पाई जाती है। टू सेल्ड स्टेज के बाद फोर सेल्ड स्टेज, फिर फोर सेल्ड के स्टेज के बाद इसमें क्लीवेज होता है और ये फोर सेल स्टेज जो होती है इसी को मोरुला बोलते हैं। फिर इसमें मोरुला से बास्टुला बनता है और बास्टुला के ये जो ऊपरी बाहर की लेयर होती है इसमें पच्छाब या फिर स्पर्शक धीरे धीरे निकलने लगते हैं और इसके अंदर की जो होती है एक्टोडर्मल सेल, ये बार बार इनमें डेवलपमेंट होता रहता है। और ये इसका ये वाला सिरा जो होता है ये फर्स्ट या इसका ये पहले वाला सिरा जो होता है वो यही किसी सब्सटेंस से या फिर किसी से चिपक कर फिर इसके बाद से ये यंग पॉलिप का निर्माण करता है और फिर ये धीरे धीरे डेवलपमेंट पॉलिप में और फिर फुली हाइड्रा में परिवर्तित हो जाता है। इस स्टेज को प्लेनुला लार्वा बोलेंगे और इसको मोरुला बोलेंगे, इसको ब्लास्टुला। इस तरह पूरा ये हाइड्रा कॉलोनी बन जाती है। अब पीढ़ियों का एकांतरण एवं metagenesis, alternation of generation and metagenesis. Obelia के जीवन चक्र में हाइड्रा कॉलोनी अलैंगिक पीढ़ी को तथा एकल मेडुसा लैंगिक पीढ़ी को प्रदर्शित करता है। मतलब जो हाइड्रा की जो छोटी सी कॉलोनी होती है उसमें अलैंगिक जनन के द्वारा एक पूर्ण मेडूसा का निर्माण किया जाता है और फिर मेडूसा जो मेल और फीमेल से लैंगिक से लैंगिक क्रिया द्वारा लैंगिक पीढ़ी को प्रदर्शित करता है। ये दोनों पीढ़ियाँ नियमित रूप से एक दूसरे से एकांतरण में आती हैं, एक के बाद एक आती हैं, इसीलिए इसको एकांतरण कहते हैं। पीढ़ी एकांतरण की घटना को प्रदर्शित करते हैं। ओबेलिया में हाइड्रा स्थानबद्ध व लिंग विहीन होता है, जिसमें जनन ग्रंथियों का अभाव होता है। इससे मुकुलन की अलैंगिक विधि द्वारा मेडुसी बनती है और मेडुसी नितांत रूप में लैंगिक विधि द्वारा अंडाणु एवं शुक्राणु उत्पन्न करके लैंगिक विधि से जनन करते हैं, जिसे नए हाइड्रा कॉलोनी बनते हैं। इस प्रकार ओबेलिया में एक पीढ़ी एकांतरण पाया जाता है।
दोस्तों, ये जो मेरी क्लास यूपी टीजीटी और LT grade TGT LT grade biology की जो class first, second, third, fourth, fifth, seventh, eighth, nine, ये नाइन्थ क्लास था। तो ये पूरा एक series वाइज से आपको यूपी टीजीटी और एलटी ग्रेड बायोलॉजी की पूरी series है। इसको आप कंटिन्यू देखते रहिए, जिससे आपका पूरा सिलेबस एक कंटेंट के साथ कवर होगा। और अगर जो आप एक दो देखते हैं तो पूरा इसका मैटर आपको पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी नहीं हो पाएगी, इसलिए आप प्लीज़ इसको पूरा एक क्रम में देखें। Thanks for watching, thank you.